मॉर्निंग ऑल ऑफ you आज हम सिक्स नंबर की जो कविता है, गिरिधर नागर, यह कविता आज हम सीखेंगे। यह कविता संत मीराबाई ने लिखी है। मीराबाई का जन्म 1516 जोधपुर, राजस्थान में हुआ और उनकी मृत्यु 1546 द्वारिका, गुजरात में हुई। संत मीराबाई का परिचय। संत मीराबाई बचपन से ही कृष्ण भक्ति में लीन रहा करती थी, यानी वह बचपन से ही कृष्ण के प्रति उनकी बहुत भक्ति दिखाई देती थी। बाद में उन्होंने गृह त्याग करके वह घूम घूम कर मंदिरों में अपने भजन सुनाया करती थी। यानी संत मीराबाई ने घर परिवार छोड़कर वह मंदिरों में घूम घूम कर भजन सुनाया करती थी। मीराबाई के भजन और उपासना माधुर्य भाव से ओतप्रोत है। उनके पदों में प्रेम की तल्लीनता समान रूप से पाई जाती है। पद्य संबंधित जानकारी। मीराबाई के सभी पद उनके आराध्य के प्रति ही समर्पित है। यानी मीराबाई ने जितने भी पद लिखे हैं, यह श्री कृष्ण के ही प्रति समर्पित है। उनके पदों का मुख्य स्वर भगवत प्रेम ही है। प्रस्तुत पद में उनकी उत्सुकता, मिलन, आशा, प्रतीक्षा के भाव सभी अनुपम है। यानी जो ये पद है, इस पदों में मीराबाई की उत्सुकता, कृष्ण के प्रति मिलन, आशा, प्रतीक्षा के भाव दिखाई देते हैं। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरा न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। गिरिधर यानी गिरी को धारण करने वाला, गोपाल यानी गायों को पालने वाला, जाके यानी जिसके, सोई यानी वही। इन पंक्तियों में संत मीराबाई का कहना है कि मेरे तो गिरिधर गोपाल यानी गिरी को धारण करने वाले, गायों को पालन पालक जो है, कृष्ण के सिवा मेरा और कोई नहीं है, जिनके सिर पर मोर मुकुट शोभित है। यानी मेरे तो गिरिधर गोपाल यानी गिरिधर गोपाल ही मेरे सब कुछ है, उनके अलावा दूसरा मेरा कोई नहीं है। जिनके सिर पर मोर मुकुट शोभित है, वे ही मेरे पति है। यानी जाके सिर मोर मुकुट, यानी जिनके सिर पर मोर मुकुट है, मेरो पति सोई, यानी वही मेरे पति है। उनके अलावा मैं किसी को ही अपना पति नहीं मानूंगी। यह संत मीराबाई का कहना है।
छाड़ी दई कुल की कानी, कहा करिए कोई, संत ढीग बैठी बैठी लोक लाज खोई। छाड़ी दई यानी छोड़ देना, कुल यानी वंश घराना, कानी यानी मर्यादा, ढीग यानी पास निकट, खोई यानी छोड़ देना। यानी इन पंक्तियों में संत मीराबाई का कहना है कि संत मीराबाई कहती है कि मैंने कुल की मर्यादा छोड़ दी है, यानी मैंने घर परिवार की मर्यादा छोड़ दी है, चाहे कोई मुझे कुछ भी कहे, यानी चाहे लोग मुझे कुछ भी कहे, संतों के साथ बैठ बैठ कर मैंने लोक लाज त्याग दी है, यानी संतों के साथ बैठ बैठ कर मैंने लोक लाज को त्याग दिया है। यह संत मीराबाई का इन पंक्तियों में कहना है। असवन जल सिंची सिंची प्रेम बेली बोई, अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई। यानी असवन यानी आंसू, बेली यानी बेल, कोई यानी लगना, आनंद यानी आनंद। इन पंक्तियों के माध्यम से संत मीराबाई का कहना है कि प्रेम रूपी बेल को अपने अश्रु रूपी जल से सींच सींच कर बड़ा किया है। यानी प्रेम रूपी जो बेल मीराबाई ने लगाई है, उसको अपने आंसुओं द्वारा सींच सींच कर उन्होंने पानी देकर बड़ा किया है। अब तो यह प्रेम बेल फैल गई है, यानी अब वह प्रेम बेल जो है फैल गई है, इसमें आनंद रूपी फल लगने लगे हैं, यानी आनंद रूपी फल लगने लगे हैं। तो यही इन पंक्तियों के माध्यम से संत मीराबाई का कहना है। दूध की मथिया, दूध की मथी मथनिया बड़े प्रेम से बिलोई, माखन जब काढ़ी लियो छाछ पिए कोई। यानी मथनिया यानी मथानी दही माथने का साधन, बिलोई यानी बिलोना, छाछ यानी मट्ठा, उसको मराठी में ताक भी कहते हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से संत मीराबाई का कहना है कि मैंने दूध जमाने के पात्र में जमे दही को मथाने से बड़े प्रेम से बिलोया है। यानी दूध जमाने का जो पात्र है वह बड़े प्रेम से उसमें मैंने दही को मथाने से बड़े प्रेम से मथाया है दही को, और उसमें से कृष्ण प्रेम रूपी मक्खन को निकाल लिया है। यानी कृष्ण प्रेम रूपी जो मक्खन है, मक्खन को उसने कृष्ण का प्रेम कहा है यहाँ पे, और उस मक्खन को यानी कृष्ण के प्रेम को मैंने निकाला है, और शेष यानी बाकी उसमें छाछ रूपी छाछ रहा है, वह जगत को छोड़ दिया है। यानी जो छाछ उसमें बाकी है वह उसने लोगों के लिए छोड़ा है कि कोई भी उसे पी सकता है। यानी जो मक्खन है, कृष्ण की जो भक्ति है, वह मैंने निकाल ली है। यही इन पंक्तियों के माध्यम से संत मीराबाई का यहाँ पे कहना है। भगत देखी राजी हुई, जगत देखी रोई, दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोही। भगत यानी भक्त, राजी हुई यानी प्रसन्न हुआ, खुश होना, जगत यानी संसार। इन पंक्तियों के माध्यम से संत मीराबाई का कहना है कि भग भगत देखी यानी जब मैं श्री कृष्ण को यानी जब मैं श्री कृष्ण को देखती हूँ, भगत देखी राजी हुई, कृष्ण भक्त को देखकर मैंने मेरा मन प्रसन्न होता है। भगत देखी राजी हुई यानी कृष्ण भक्त को देखकर मेरा मन प्रसन्न होता है, परंतु संसार का व्यवहार देख मुझे दुख होता है। यानी जब मैं कृष्ण भक्त को देखकर मेरा मन बहुत प्रसन्न होता है, परंतु जब मैं संसार को देखती हूँ तो मेरा मन दुखी होता है और मैं रो पड़ती हूँ। हे गिरिधर लाल, मीरा तो आपकी दासी है। यानी हे गिरिधर लाल, दासी मीरा लाल गिरिधर तारो अब मोही। यानी हे गिरिधर लाल, मीरा आपकी दासी है, उसे इस संसार रूपी भव सागर से पार लगाओ। यानी इस संसार से मुझे पार जाना है, तुम उसको पार लगा लगाओ। तो इस तरह से इन पंक्तियों के माध्यम से संत मीराबाई का यहाँ पे कहना है। तो आज हमने इस तरह से सिक्स नंबर की जो कविता है गिरिधर नागर, इस कविता का जो पहला भाग है यह देखा है। इस कविता में एक, दो और तीन ऐसे स्टांजा दिए हैं। तो इसमें से हमने पहला जो स्टांजा है यह पूरा देखा है, बाकी का जो दो स्टांजे है वह हम आगे के पीरियड में देखेंगे। Thank you.